विश्वनाथ कॉरिडोर को एक सच और जानना चाहिए पब्लिक को, पूरे देश को, कि विश्वनाथ कॉरिडोर में बहुत बड़ा अनैतिक कृत्य हुआ है, अधर्म हुआ है। औरंगजेब ने मंदिर तोड़ा मस्जिद बनाया और मोदी ने मंदिर तोड़ा गेस्ट हाउस बनाया। उसे ये बेवकूफ़ बनाना है। गर्भगृह तक आप जूता पहन के चले गए, रेनकोट पहन के उन्होंने गंगा स्नान किया, ये कौन सी आस्था है? आप टिकट देंगे तो मंगला आरती में जाएंगे, नहीं तो आप बाहर रहेंगे। भेद, काली टोपी लाल टोपी, इस पे हम बात करते रहे। आप सौ कुर्सियाँ, अरे वो कुछ भी कह दे, अब तक का इतिहास है।
दस लाख भीड़ जुटाने की बात की जा रही है।
यहीं काशी में मेहंदीगंज में आए थे, कुर्सियाँ खाली थी। दस लाख लोगों का बस दावा ही दावा है, पूरे देश से लोग बुलाए जाते हैं। मैं आपको बता दूं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं FORUM4। मैं प्रभात अभी पहुंचा हुआ हूं Banaras में, और Banaras में हम बात कर रहे हैं लोगों से, बता रहे हैं Banaras का mahaul kya hai, उत्तर प्रदेश का mahaul kya hai, क्योंकि चुनाव आ गया है नज़दीक, तो इसको देखते हुए हम बात करने वाले हैं। वैभव त्रिपाठी जी हमारे साथ हैं। वैभव त्रिपाठी जी, आपका स्वागत है FORUM4।
धन्यवाद।
आ, क्या कहते हैं कि क्या माहौल है इस बार का उत्तर प्रदेश चुनाव को देखते हुए, और क्या कुछ उत्तर प्रदेश का पूरे माहौल है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में माहौल तो ये है कि गरीब, बेरोजगारी, बेकारी, महंगाई, इन सभी मुद्दों से दो चार है, सब परेशान हैं। और लेकिन जो आज नैरेटिव गढ़ा जा रहा है वो ये है कि नहीं, हमने मंदिर बनाया, हमने मस्जिद के लिए कुछ ऐसा कर दिया कि मस्जिद दिख नहीं रही है। बता रही है सरकार कि हम हिंदूवादी हैं, लेकिन मुझे ये लगता है कि मानवता बड़ी चीज़ है, ना कि ये धर्म। सनातन सबको समाहित करता है, मैं उस सनातन को मानता हूँ। और बाबा विश्वनाथ की नगरी में आप आए हैं, यहाँ जनता अब यही सोच रहे कि हम क्या करें, क्या हम उस भ्रम में जीते रहें जहाँ की मंदिर, हिंदू, मुस्लिम, जाति, वर्ण, रंग भेद, काली टोपी लाल टोपी, इस पे हम बात करते रहें, या हम अपने लिए भविष्य की बात करें। भविष्य की बात यह है कि जब हम रोज़गार नहीं पाएंगे, जब हम महंगाई में बेबसी की जीवन जिएंगे, तो ऐसी स्थिति में हम क्या कर पाएंगे, हमारे बच्चों का भविष्य क्या होगा। तो पूरा उत्तर प्रदेश अब इस बात को लेकर सोचने लगा है। खासकर काशी की बात करें, अभी कुछ दिन पहले एक मेगा इवेंट हुआ था, लेकिन काशी के लोगों का एक बरबसी सवाल है कि काशी के लोगों को मिला क्या? क्या ये बड़े-बड़े भवन बना देने से, मंदिर बना देने से क्या काशी की आम जनता की समस्याएं दूर हुई हैं?
तो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन जैसा कि प्रधानमंत्री मोदी ने करके अभी गए हैं यहाँ से, और आज भी गंगा एक्सप्रेसवे का उद्घाटन हो रहा है, तमाम उद्घाटन शिलान्यास लगातार हो रहे हैं, क्या ये विकास के रूप में आप नहीं देखते हैं?
देखिए एक चीज़ और है, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर में मैं नियमित दर्शनार्थी हूँ, काशी विश्वनाथ सेवक हूँ। मैं रोज़ सुबह साढ़े चार बजे पहुँचता हूँ बाबा के दरबार में। लेकिन एक बात समझिए कि अगर आप टिकट देंगे तो मंगला आरती में जाएंगे, नहीं तो आप बाहर रहेंगे। पैसे आपको देना पड़ेगा। मैं इसलिए मंगला आरती के बाद जाता हूँ। और इस विश्वनाथ कॉरिडोर से गरीब आदमी को क्या मिला? गरीब जो आस्थावान, बात मंदिर की हो रही है तो आस्था की बात कर ली जाए, सनातन की बात कर ली जाए, जो आस्थावान भक्त है वो आज भी लाइन में है, पहले भी लाइन में खड़ा था, आज भी खड़ा है और कल भी रहेगा। किसके लिए वो व्यवस्थाएं बनाई गई हैं? भगवान बाबा विश्वनाथ के गर्भगृह तक फोर व्हीलर पहुंच जाएगी और फोर व्हीलर पहुंच जाएगी और अमीर आदमी बड़े आराम से दर्शन करके निकल लेगा और उस टाइम पे गरीब आदमी लाइन में खड़ा होगा। तो गरीब आदमी को तो कुछ मिला नहीं। उस दौरान जब बाबा विश्वनाथ कॉरिडोर का दर्शन उद्घाटन करने आए थे, विश्वनाथ कॉरिडोर को एक सच और जानना चाहिए पब्लिक को, पूरे देश को, कि विश्वनाथ कॉरिडोर में बहुत बड़ा अनैतिक कृत्य हुआ है, अधर्म हुआ है। बहुत सारे काशी खंडोक्त मंदिरों को तोड़ के वहाँ बड़े बड़े भवन बना दिए, गेस्ट हाउस बना दिया गया है। मैं तो ये कहता हूँ कि औरंगजेब ने मंदिर तोड़ा, मस्जिद बना दिया, और हमारे नए शासक ने मंदिर तोड़ के, शिवलिंग तोड़ के, विग्रह तोड़ के वहाँ पे अमीरों कॉरपोरेट के लिए गेस्ट हाउस बना दिया। तो क्या गेस्ट हाउस में गरीब आदमी जाएगा? क्या हमारी आस्था पे चोट करके आपने जो बड़े बड़े भवन बनाए हैं उससे हमको कुछ फ़ायदा है? ये तो बिल्कुल वैसा ही विकास है कि हमारे माँ बाप अगर अपाहिज हो जाएं तो हम उनको घर में कुरूप, अपाहिज, विकलांग हैं, पैरालाइज हैं, तो वो देखने में अच्छे नहीं लगते हैं, तो हम उनको उठा के अनाथ आश्रम में भेज दें कि हमारे घर की शोभा बढ़ जाएगी। यही दशा हुई है कि बट वृक्ष तोड़ दिया गया, बट वृक्ष को ख़त्म कर दिया गया, उसके ऊपर मार्बल लगा दिया गया। उसका कोई विकल्प है क्या बट वृक्ष का? छह विनायकों को तोड़ दिया गया, उसका कोई विकल्प है क्या? आदिकाल से काशी खंडोक्त का मतलब ऐसे समझिए कि महर्षि वेदव्यास ने आदिकाल में लाखों वर्ष पूर्व जब स्कंद महापुराण लिखा, उसमें काशी खंड लिखा। उस काशी खंड में जो विग्रहों की जो स्थान बताया गया था वो काशी खंड है। मतलब लाखों वर्ष पूर्व जब लिखा गया उससे पहले से वो विग्रह और मंदिर थे। उन मंदिरों को तोड़ के आपने हमारा कौन सा आस्था का संरक्षण किया है? विश्वनाथ कॉरिडोर का एक अधिनियम बना था उत्तर प्रदेश सरकार में। अधिनियम ये था कि मंदिरों को संरक्षित किया जाएगा, लेकिन हुआ क्या, मंदिरों को तोड़ के वहाँ ऊंचे ऊंचे भवन बना दिए, गेस्ट हाउस बना दिया।
काशी विश्वनाथ परिषद जो न्यास है, न्यास के पास सिर्फ उधर मंदिर वाला हिस्सा है, बाकी हिस्सा तो कॉरपोरेट के हवाले है, गेस्ट हाउस और ये सारा चीज़ें बाहर के लोग। मैं ये कह रहा हूँ कि काशी में इतने बड़े बड़े धर्माचार्य हैं, सबको बाबा विश्वनाथ के उस पर्व में बुलाया गया था और सबको अपमानित किया गया। प्रधानमंत्री मोदी जी आए, रेनकोट पहन के उन्होंने गंगा स्नान किया, ये कौन सी आस्था है? तो आप तो भ्रमित कर रहे हैं, ये कोई आस्था नहीं है, ये बेवकूफ़ बनाना है। गर्भगृह तक आप जूता पहन के चले गए। गंगा जल से जब गंगा स्नान करके हम किसी मंदिर के लिए जाते हैं तो गंगा स्नान के लिए भी जूते पहन के नहीं आते हैं, और गंगा जल लेके हम जूता पहन के जाएं गर्भगृह बाबा तक चढ़ाने के लिए, ये तो बड़ा शर्म की बात है।
तो क्या ये यहाँ के लोग इसको मानते हैं, इसमें इस इस चीज़ को लेकर के गुस्सा भी है लोगों को?
बिल्कुल मान बिल्कुल मानते हैं, जो विश्वनाथ के भक्त हैं, जो शिव भक्त हैं, वो इस चीज़ को लेके बहुत नाराज़ हैं। वो सिर्फ भाट दरबारी जो इस सरकार के अनैतिकतों पे भी वाह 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 करते हैं, उन भाट दरबारियों के अलावा एक आम काशीवासी इस बात को लेके बहुत दुखी है। लेकिन चूंकि हिटलर वाली स्थिति है कि नहीं बोलोगे तो मुकदमे होंगे।
क्या साफ सफाई को देखें, अस्सी घाट जिस तरीके से ये है और आसपास जो एरिया है वो उस पर क्या कहेंगे?
देखिए एक बात प्रभात जी, एक बात बताएं, साफ सफाई आपने कुछ प्राइम लोकेशन पे देखी है, आपको मैं दिखाता हूँ। चलिए कैंट के बहुत सारे क्षेत्र हैं, पक्के महाल में चलिए, वो गलियां हैं कचरे बदबू करती गलियां हैं। बस वही चीज़ मीडिया दिखा रहा है जो सामने है, वहाँ व्यवस्था करके सफाई कर दी गई, बाकी काशी नहीं है क्या? जो शिवपुरवा है, बजरडीहा है, खोजवा है, ये ऐसी बस्तियां हैं जहां विधायक मंत्री रहा करते हैं और वहां अगर पानी दस मिनट बरस जाए तो कीचड़ हो जाता है, घुटनों पानी लग जाता है, सीवर ओवरफ्लो आए दिन होता है, हफ्ते में दो बार तो ज़रूर होगा। तो ये सफाई नहीं, ये सिर्फ बाहरी चमक धमक है। अस्सी पे दिखा दिया, दशाश्वमेध पे दिखा दिया, गोदौलिया पे दिखा दिया, मैदागिन पे दिखा दिया, यही दो चार पाँच, इतना ही काशी है। काशी इससे बहुत बड़ा है। पक्के महाल की गलियों में आप जाइए, देखिए क्या स्थिति है।
अच्छा, जो ये कहा जा रहा है, अब लगातार बयान आ रहा है, प्रवीण तोगड़िया भी अंतर्राष्ट्रीय विश्व हिंदू परिषद जो है वो उसके अध्यक्ष हैं प्रवीण तोगड़िया, वो कह रहे हैं कि काशी में मंदिर बनना चाहिए और इस तरीके की बातें हो रही है, mathura में तैयारी चल रही है, केशव प्रसाद मौर्य लगातार बयान दे रहे हैं, तो ये सब जो एक चल रहा है मंदिर मस्जिद, इसको आप किस रूप में देखते
देखिए, सरकार कुछ ऐसा काम पाँच वर्षों में कर नहीं पाई है। जब कोई काम ही नहीं कर पाए हैं, आपने सिर्फ क्या किया है कि पुरानी जो संपत्तियां हैं गवर्नमेंट की उसको बेचा है, और आज जीडीपी का लगभग सात परसेंट प्रशासनिक व्यय है भारत सरकार का, जबकि ये पूर्ववर्ती सरकार डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार में दो दशमलव चार प्रतिशत था। तो यहाँ तो सरकार बस ऐश में गुजर रही है।
सरकार माने राजा। पहली बार ऐसा है, लोकतंत्र में राजा राजशाही नहीं थी, लेकिन पहली बार ऐसा हो गया है कि एक व्यक्ति राजा है, उसी के इर्द गिर्द सारी चीज़ें चल रही हैं। तो प्रवीण तोगड़िया जो कह रहे हैं, प्रवीण तोगड़िया सरकार का हिस्सा नहीं है, उनका मत अलग हो सकता है, धर्माचार्य अलग कह सकते हैं, लेकिन सत्ता का कर्म मंदिर मस्जिद नहीं है।
नहीं तो डिप्टी सीएम खुद बोल रहे हैं।
मैं उनके लिए तो अब आप उनकी पृष्ठभूमि देखेंगे तो कितने मुकदमे हैं, क्या वो मंत्री बनने योग्य हैं? मसला ये
लेकिन ये कहा जा रहा है ना कि आखिर अगर मुकदमे की बात करें तो अजय मिश्रा टेनी है, उनको तो अभी तक गृह राज्य मंत्री बना के रखा गया है।
अरे भाई ऐसा है, वही तो कह रहे हैं, एक दौर था वाजपेयी आडवाणी का जो बीत गया और शायद उसके बाद अब कभी ऐसा न भूतो न भविष्यति, उनके दल में तो पहले से भी ऐसा नहीं था। वाजपेयी जी कहा करते थे हम पार्टी विद डिफरेंस है, तो लोग बड़ा सम्मान भी करते थे, क्योंकि जो कहते थे कमोबेश कुछ चीज़ें वैसी होती भी थी। आज स्थिति यह है, नैतिकता है ही नहीं इस सरकार में। मतलब बेशर्मी की हद है कि जिसका बेटा उसमें लिप्त है किसानों की हत्या में, उसको गृह राज्य मंत्री बनाया गया है। तो गृह राज्य मंत्री होगा तो जांच कितनी प्रभावित करेगा? एक सप्ताह तक ना कोई एफआईआर हुई, ना गिरफ्तार किया गया, लोग ढूंढ रहे थे। उसके बाद वो आसानी से रेड कारपेट पे टहलता हुआ आया और थाने में बैठ के भाई दबाव पड़ा तब जाके। मसला ये है कि ये सरकार कुछ भी नहीं कर पाई है, चाहे केशव प्रसाद मौर्य हो, yogi adityanath हो, amit shah हो, जेपी नड्डा ने तो इतना कह दिया कि नहीं चाइना ने हमारा <laughs> सैंतालीस लाख वर्ग किलोमीटर, उतनी नहीं पूरी धरती पर ज़मीन नहीं है, उन्होंने उससे ज़्यादा बता दिया कि चाइना ने हमारा कब्जा कर लिया। तो समझ नहीं है, बुद्धि नहीं है, विवेक नहीं। जनता महंगाई कह रही है, ये लोग मंदिर कह रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कह रहे हैं। आप सोचिए, धर्म संसद में जब स्वामी विवेकानंद ने एक बार कहा था कि देखिए भारत धार्मिक रूप से बहुत समृद्ध है, हमको धर्म का ज्ञान न दीजिए इस धर्म संसद में, हमको रोटी चाहिए, भारत गरीब है। आज अगर वो ये बात कह रहे होते तो सारे भाजपाई पुतला फूंक रहे होते। क्यों? क्यों आपने बेइज्जती कर दी? नहीं, उन्होंने सच बात कही थी। उस दौर में लोग अच्छे होते थे।
अच्छा, एक चीज़ और लोग कहते हैं कि भाजपा नहीं तो कौन, विकल्प क्या है लोग?
देखिए विकल्प विकल्प बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपका है ये। देखिए विकल्प ऐसे होता है कि जब सतहत्तर में चुनाव हुआ तो इंदिरा के कद का कोई नेता नहीं था पूरे भारत में, भारत के अंतर्राष्ट्रीय स्तर की नेता थी, लेकिन इंदिरा चुनाव हार गई और विकल्प के रूप में मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बन गए।
उसके आगे बढ़ते हैं। नवासी में राजीव का कोई विकल्प नहीं था, बावजूद इसके भाई चुनाव कांग्रेस हार गई। उसके बाद आते हैं वाजपेयी के दौर में, फिर वही बात थी कि वाजपेयी जैसा विद्वान व्यक्ति कोई नहीं था, उस कद का नेता कोई नहीं था। वाजपेयी चुनाव 2004 में हार गए। तो ये जनता विकल्प है और जनता विकल्प बनाती है। जनता ये कह के नहीं बनाती है कि नहीं हम इन्हीं को चुनेंगे। ये तो भ्रम फैलाया जा रहा है और इसका माइलेज लेने की कोशिश है सत्ता पक्ष का कि नहीं मैं भाजपा नहीं तो कौन। जनता जनता ये मानती है, जनता ये जानती है कि महंगाई यहाँ से, अब आपके तो वो भाजपा के तो सांसद हैं सुब्रमण्यम स्वामी, उन्होंने एक ट्वीट किया था कि राम के राज्य में सौ रुपये पेट्रोल, सीता के देश नेपाल में पैंतालीस रुपया और रावण के राज्य लंका में चालीस रुपये। करिए बर्खास्त अगर वो गलत कह रहे हैं, नहीं तो उनकी बात वो मानते हैं तो शर्म कीजिए आप। आप रेट क्यों नहीं कम कर रहे हैं? आप इस बात को समझिए, पाँच किलो राशन देने का मतलब पाँच किलो चावल गेहूं दे देने से गरीब की दुश्वारियां बहुत तेज़ी से बढ़ी हैं। बारह परसेंट आपने कपड़े पे टैक्स लगा दिया। बारह परसेंट टैक्स होने के बाद प्रधानमंत्री जी तेरह तारीख को Banaras आते हैं और पांच ड्रेस बदलते हैं। तो ये तो ये हो गया कि राजा के पास सब कुछ है, राजा कुछ भी कर सकता है, अपना बदल सकता है, क्योंकि सत्ता का पैसा है, जनता का टैक्स।
शूद्रों के साथ भोजन भी किया उन्होंने।
वो तो दिखावा है प्रभु, दिखावा है। दलित की बेटियों के साथ रेप होता है, आपके मंत्री होते हैं, डेढ़ डेढ़ दो दो साल तक एफआईआर नहीं लिखी जाती। आप क्या बात कर रहे हैं? निहाल चंद राजस्थान के इन्हीं की सरकार में मंत्री थे, इनके साथ कैबिनेट मिनिस्टर थे, एनबीडब्ल्यू था उनके खिलाफ, लेकिन नहीं। सेंगर तो आपके, आपने तो बलात्कार, अपने नेताओं पे बलात्कार के जो मुकदमे थे उसको हटा दिया। अगर आप इतना ही संजीदा होते, सोचिए सेंगर जिस पीड़िता के लिए आरोपी हैं, उसका पूरा परिवार खत्म हो गया। ये सत्ता की हनक है। सत्ता उस बलात्कार पीड़ितों को संरक्षण देने की बजाय बलात्कारियों को संरक्षण दे रही है, हत्यारों को। ये कहते हैं कि अपराध मुक्त, अरे कहाँ अपराध मुक्त? आप अगर अपराध की गणना नैतिकता के आधार पर ईमानदारी से करें तो आपकी आधी कैबिनेट खाली हो जाएगी भैया। आपने अपराधियों को चुन चुन के अपने वहाँ टिकट दिया, उनको मंत्री बनाया, विधायक बनाया, एमपी बनाया। यहाँ
तो अजय मिश्रा टेनी के बारे में क्या कहेंगे, जिस तरीके के ये भी
अजय मिश्रा टेनी को तत्काल बर्खास्त करना चाहिए अगर प्रधानमंत्री में जरा भी नैतिकता बची है, तत्काल। क्योंकि जब तक वो गृह राज्य मंत्री हैं जांच तरीके से नहीं हो सकती। अब तो एसआईटी ने कह दिया है कि ये सोची समझी साजिश थी, अब किस लिए रुके हैं? हमको तो शर्म इस बात की आती है कि इस देश के गृह मंत्री लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल हुआ करते थे, और आज नहीं, आज स्थिति ये है कि अपराधी प्रवृत्ति के लोग, अपराधी पृष्ठभूमि के लोग ऊपर से नीचे तक गृह मंत्रालय संभाल रहे हैं।
लेकिन भाजपा की मंशा नहीं है ना ये करने की।
भाजपा की मंशा होती, भाजपा को तो ये लग रहा है कि जनता है बेवकूफ़, जनता को राम रहीम मंदिर मस्जिद हिंदू मुस्लिम ब्राह्मण क्षत्रिय यादव दलित इसी में उलझा दो, ये इसी में लड़ते रहेंगे। लेकिन जनता इस बार इस बात को सोच रही है कि कोई हमको वाही वापस 2014 से पहले का दिन लौटा दे भाई। पेट्रोलियम पे 18 परसेंट सेंट्रल एक्साइज होगा, आज 40 परसेंट के आसपास हो गया है। जनता ये भी चर्चा कर रही है कि यार जब ये उपचुनाव में दो चार सीटें हार गए तो पेट्रोल पाँच रुपये सस्ता हो गया और डीजल दस रुपये सस्ता हो गया। अगर यूपी चुनाव हार जाएंगे तो फिर से सत्तर रुपये पेट्रोल हो जाएगा, पचास रुपये डीजल हो जाएगा। तो जनता इसकी बात कर रही है।
तो लखनऊ में भी रैली अभी मोदी जी की, तमाम जगह रैली का कैसे फ्लॉप हो गए रहे हो?
Flop show, flop show, flop show, flop show, flop show कुर्सियाँ, अरे वो कुछ भी कह दे, अब तक का इतिहास है।
दस लाख भीड़ जुटाने की बात की जा रही है।
यहीं काशी में मेहंदीगंज में आए थे, कुर्सियाँ खाली थी। जानते हैं क्या? कपड़ा दिया, कपड़े चार चार मीटर कपड़े का थान दिया गया लोगों को कि आप कपड़ा लीजिए, सिलवाइए, आइए। पाँच लीटर तेल पाँच सौ रुपये। इतना करने के बाद मेहंदीगंज Banaras में खाली रहेगी सीटें, कुर्सियाँ खाली थी। ये कुछ भी कर ले, ये सिर्फ पैसे के बल पे, बाहुबल के बल पे सत्ता पे काबिज होना चाहते हैं छल प्रपंच के साथ। तो देखिए, अहंकार तो रावण का नहीं रहा, तो इनका भी अहंकार टूटेगा। दस लाख लोगों का बस दावा ही दावा है, पूरे देश से लोग बुलाए जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि बगल में 2019 के चुनाव के दौरान की बात है, एक रैली छोटे से कस्बे धानापुर में आयोजित की गई थी। वहाँ बंगाल से लेके महाराष्ट्र तक के लोगों को बुलाया गया था। कहा कि बहुत सफल रैली रही। अरे बंगाल पंजाब से लोग आएंगे, महाराष्ट्र से लोग आएंगे तो रैली सफल होगी। आप भीड़ दिखा रहे हैं, मीडिया मैनिपुलेट कर रही। मीडिया काहे नहीं इस बात को कर रही है कि भाई जब 122 डॉलर कच्चा तेल था, मोदी जी जिस दिन शपथ ले रहे थे, तो Banaras में सत्तर रुपये पेट्रोल था। आज जब बावन डॉलर कच्चा तेल है और बीच में तो पैंतीस डॉलर तक गया था, तो क्यों सौ रुपये तक पेट्रोल पहुंच गया? ये मीडिया का सवाल है। मीडिया चौथा स्तंभ है, तो मीडिया को इस बात को उठाना चाहिए। तो मीडिया भी आज जनता के साथ छल कर रही है। जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो कॉरपोरेट के हाथ की कठपुतली हो गई है, सरकार के हाथों बिक गई है, वो सवाल ही नहीं उठा रहे। तो गरीब तो एकदम बिल्कुल वैसे ही हो गया है अंग्रेजों के जमाने में जैसा होता था, कोई सुनने वाला नहीं था। जो आवाज़ उठाते थे उनके खिलाफ मुकदमे होते थे। वो आवाज़ कौन उठाते थे? कांग्रेसी उठाते थे।
वो आवाज़ कौन उठाते थे? क्रांतिकारी उठाते थे। और लोगों के तरफ ये जो वो करते थे, मुखबिरी कौन करता था? संघ के लोग करते थे।
तो क्या कांग्रेस का उत्तर प्रदेश में इस बार है कुछ?
देखिए, कांग्रेस का तो जनता के अंदर एक संदेश है कि कांग्रेस ने किसानों की सोची, कांग्रेस ने मजदूरों की सोची। मनरेगा जैसी स्कीम है, बहत्तर हज़ार करोड़ कांग्रेस ने केंद्र में रहते हुए कर्ज माफ़ किया। कांग्रेस की सरकार छत्तीसगढ़ में है, पच्चीस सौ रुपये क्विंटल वहाँ धान बिकता है। पच्चीस सौ रुपये क्विंटल जब उन्होंने खरीदना शुरू किया तो मोदी ने एफसीआई को कहा कि ना, उनका धान न उठाना। तो उसके बाद उन्होंने इनपुट कॉस्ट में प्रति एकड़ के हिसाब से नौ हज़ार रुपया देना शुरू कर दिया। वहाँ पच्चीस सौ रुपया पर क्विंटल का धान का रेट हो जाता है। कांग्रेस की ये then है, कांग्रेस ही करती है। वही कांग्रेस की घोषणा है कि यूपी में अगर हम सत्ता में आते हैं तो पच्चीस सौ रुपया क्विंटल हम धान और गेहूं और चार सौ रुपये क्विंटल गन्ना खरीदेंगे। तो बात साफ है, कांग्रेस ने जो कहा है वो किया है। तो मुझे लगता है कि कांग्रेस विकल्प है, जनता विकल्प बनाएगी, कांग्रेस के पक्ष में जाता है। लेकिन मूल जो बात है वो ये है कि ये लोग हटने चाहिए, क्योंकि ये झूठ भी बोलते हैं, ये छल भी करते हैं, ये अपराध भी फैला रहे हैं। इनकी स्थिति तो ये हो गई है भैया कि मंदिर तोड़ दिया, किसी को बोलने तक नहीं दिया। सबसे बड़ी विडंबना काशी के लिए तो ये है कि औरंगजेब जब मंदिर तोड़ रहा था तो कुछ जिंदा नस्लें थीं जो लड़ी और मर गईं उस विरोध में। लेकिन आज क्या हो गया है, भय व्याप्त है। आज मंदिर तोड़ तोड़ के गेस्ट हाउस बनाए जा रहे हैं, होटल बनाए जा रहे हैं। वही तो मैं कह रहा हूँ कि औरंगजेब ने मंदिर तोड़ा, मस्जिद बनाया, और मोदी ने मंदिर तोड़ा, गेस्ट हाउस बनाया। उससे जनता को क्या मिला? वहाँ उस गेस्ट हाउस में कौन गरीब जाकर रह सकता है? नीरा राडिया को अलॉटमेंट होता है उसका। भाई आप इस बात को समझिए, नीरा राडिया करप्टेड आदमी है। इस पूरे विश्वनाथ कॉरिडोर के प्रबंधन का जिम्मा किसको मिला? यूके की एक बैंकरप्ट बदनाम भ्रष्ट कंपनी को दिया गया उसका जिम्मा। काशी के लोग नहीं है क्या? मैं तो ये कहता हूँ कि जो धर्म की सत्ता है वो अलग सत्ता है और जो ये सत्ता है वो अलग है, राजनैतिक सत्ता। तो सरकार को राजनीतिक सत्ता और देश की चिंता करनी चाहिए। धर्म की सत्ता चलाने के लिए चार पीठें हैं हमारी, वो चला लेंगे। लेकिन यहाँ स्थिति ये है कि इन्होंने कुछ किया ही नहीं है, इस वजह से ये सोच रहे हैं कि हम करें क्या। ये बात है।
कितनी सीटें आ जाएंगी भाजपा की या फिर?
देखिए, ये सौ के आसपास, मुझे नहीं लगता कि सौ से ऊपर आगे बढ़ पाएंगी भाजपा।
और विकल्प जनता तय करेगी। ये कहना कि कौन आएगा क्या आएगा ये बेमतलब की बात है, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। ऐसा है कि जनता विकल्प बना देती है। इंदिरा को हराया, राजीव को हराया, वाजपेयी को हराया, और जो जिस जनता ने मनमोहन सिंह की सरकार को हराया वो मोदी को भी हराएगी, क्योंकि जनता इस बात को समझ रही है कि अगर आज हम न सुधरे तो हमारी आने वाली नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। अब आप इस बात को बताइए ना, रेलवे, एयर इंडिया, ये सारे बेचने से क्या फ़ायदा मिल रहा है? सरकार के पास, सरकार सरकारी नौकरी नहीं, यूपी की सरकार बेरोजगार इतना त्रस्त है, चौदह पंद्रह वैकेंसियां लटकी पड़ी हैं 2017 से, पेपर लीक कट। ये तो ये लगता है जैसा लिंक भी पता चला है कि नहीं भाजपा के एक विधायक के भाई और वो साफ है बात। हमको तो लगता है ये जानबूझ के जालसाजी की जाती है कि सरकार को नौकरी ना देनी पड़े, लीक करो, इसी मामले टलता रहे और पब्लिक बेवकूफ़ बने। तो युवा रोजगार मांग रहा है, किसान अपना अधिकार मांग रहा है, महंगाई से जनता त्रस्त है और इसी के खिलाफ वोट करेगी। धन्यवाद।
खबरों में बने रहने के लिए FORUM4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।